पाँच हज़ार रुपये लेके हमने अपना ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट किया एंड हमारे इस जर्नी पे कौन से दिन मेरे को प्रॉफिट होता है एंड कितने का प्रॉफिट होता है, कौन से दिन लॉस होता है एंड कितने का होता है, कैसे कैसे होता है, हर एक चीज़ जो है मैं आप लोगों को वीडियो बना के देता हूँ। एंड ये पाँच हज़ार रुपये जब तक जीरो नहीं हो जाता तब तक मैं आप लोगों के लिए वीडियो जो है बनाने वाला हूँ। एंड ये हमारा ट्रेडिंग जर्नी का एपिसोड नंबर है ट्वेंटी टू। तो आज के दिन मेरे को प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, ये चीज़ बताने से पहले आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहते हैं, जिन्होंने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया, आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ यार अपने ओर से एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक से हमको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। एंड सब्सक्राइब देखो, वो टोटली आपका पर्सनल चॉइस है, अगर आपको मेरा ट्रेडिंग जर्नी से कुछ भी सीखने को मिल रहा है या फिर कुछ भी आपको अच्छा लग रहा है देना आप कर सकते हो, नहीं अच्छा लग रहा है तो आप ना भी कर सकते हो, ये टोटली आपका पर्सनल चॉइस है। तो चलिए आज का वीडियो जो है शुरू करते हैं। आज का बताता है आज का डे मेरा कैसा गया। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़, फेस कैम हमने ऐड किया, इससे पहले वाले वीडियोज़ में फेस कैम नहीं था, तो इसके ऊपर आप लोग कमेंट करिएगा कैसा लग रहा है, अच्छा बुरा जो भी है कमेंट करिएगा। ओके, तो लास्ट वीडियो मेरा जो लोग देखे हो, लास्ट डे का जो मैंने लॉस किया था, लास्ट डे एक मैंने बहुत बड़ा लॉस किया था एंड मेरा कैपिटल का 40% मैंने वाइप आउट कर दिया था, पूरा कैपिटल नहीं किया, मेरा किस्मत अच्छा था, बट 40% मैं जो अपना कैपिटल का उड़ा चुका था लास्ट डे। और वो गलती मैंने किया था स्टॉप लॉस की वजह से, स्टॉप लॉस नहीं लगा रहा था, सोच रहा था कि एग्जिट करूँगा, मतलब मैनुअल एग्जिट में क्या होता है कि थोड़ा और जाए फिर कर लेंगे, थोड़ा और नीचे जाए तो कर लेंगे, इस चक्कर में मेरा कैपिटल का फोर्टी परसेंट जो है लॉस हुआ था। लेकिन आज मैंने एकदम पूरा स्ट्रिक्ट एस एल के साथ अपना जो है सारे ट्रेड्स लिए एंड आज के ट्रेड्स में आज का मार्केट मेरे हिसाब से ठीक है ठाक था, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं था, बहुत ज़्यादा बढ़िया भी नहीं था, ठीक ठाक था। थोड़े बहुत हमने प्रॉफिट बनाए, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट तो नहीं बनाए, लेकिन बहुत छोटा सा प्रॉफिट बनाए, बट हमारा ठेला अल्टीमेटली ग्रीन है। आप लोगों का कैसा क्या है पहले कमेंट कर दीजिएगा, फिर वीडियो को वॉच करिएगा। ओके, तो आज मैंने टोटल चार ट्रेड लिया, मैंने कैसे कैसे लिया, कहाँ कहाँ लिया, क्या सोच के लिया, हर एक चीज़ मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। ओके, तो मेरा पहला ट्रेड जो था, मैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर देखूँ तो ये बस इत्तू सा है मार्केट, ठीक है, इत्तू सा है मार्केट आज का। ओके, तो मैं शुरू में ट्रेड नहीं लिया, शुरू में वेट किया, मतलब एकदम दस बजे तक, दस मतलब ग्यारह तक, ग्यारह तक मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया, ट्रेड नहीं लिया, क्योंकि इधर पहले अप अप ट्रेंड पे जा रहा था हम लोगों का जो आ, क्या बोलते हैं ये कैंडल्स अप ट्रेंड में जा रहा था, फिर डाउन ट्रेंड में आया। ओके, फिर मैंने इधर नीचे नीचे एक सपोर्ट था, ये सपोर्ट बहुत पुराना सपोर्ट था, ये अभी का सपोर्ट नहीं है, बहुत पुराना सपोर्ट। ये देखिए, ये है आपका पाँच तारीख का, पाँच जुलाई इस इस जगह से सपोर्ट लिया है। इधर आप लोग देख सकते हो पाँच जुलाई को, ये भी पाँच जुलाई, हाँ पाँच जुलाई को दो बार सपोर्ट लिया था, पाँच जुलाई को इधर वापस से चार जुलाई को सपोर्ट लिया था, मतलब इस जगह से एक बढ़िया बाइंग मोमेंटम जो है हम लोगों को देखने को मिलता है। तो इसी कारण से हमने क्या किया कि इस जगह पे जैसे मार्केट आया, इस जगह पे मैंने थोड़ा सा नीचे अपना जो लाइन था, सपोर्ट वाला जो लाइन मैंने बनाया था, हालांकि ये एग्जैक्ट लाइन ऐसे नहीं बना सकते, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, बट फिर भी मैं इस लाइन को माना, लाइन के जस्ट जैसे थोड़ा सा नीचे गया, मैंने अपना एंट्री जो है बना लिया था नीचे साइड के लिए, पुट साइड के लिए। मुझे लगा कि ये ब्रेकआउट हो सकता है, हो सकता है नीचे मुझे एक दो कैंडल मिल जाए, लेकिन क्या हुआ कि मुझे एक दो कैंडल मिल गया था, मुझे अपना प्रीमियम के ऊपर तीन चार रुपए तक का प्रॉफिट हो रहा था, बट मैंने एग्जिट नहीं किया। मैं भूल ही गया था कि मैं स्कैल्पिंग कर रहा हूँ। मुझे कम से कम अपना एसएल को जो है अपना कॉस्ट टू कॉस्ट ला देना चाहिए था ताकि मेरा लॉस ना हो इसमें, बट मैंने इसमें थोड़ा सा गलती किया जिस कारण से इसमें मेरा जाके एसएल हिट हुआ। अगला बैक टू बैक दो ग्रीन कैंडल बना एंड ये दो ग्रीन कैंडल की वजह से मेरा एसएल जो है हिट हुआ। एंड नेक्स्ट ट्रेड में नेक्स्ट ट्रेड में हमने क्या किया कि ये गलती ना हो, इसी वजह से इस ट्रेड में हमने इसको थोड़ा सा सुधार है। नेक्स्ट ट्रेड में मार्केट जैसे इधर से ऊपर जा रहा था, ऊपर जाते वक्त हमने एक और ट्रेड लिया। ओके, ऊपर जाते वक्त हमने जो ट्रेड लिया उसमें एक ही कैंडल में घुसे, एक ही कैंडल में निकल गए। मतलब एक कैंडल बस हमने वेट किए थे। एक मिनट का टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग देखें तो मैं जस्ट एक कैंडल का वेट किया था। इस जगह पे एकदम इस कैंडल के नीचे, एकदम नीचे वाला जो सपोर्ट था एग्जैक्ट इसी जगह पे मैं लिमिट ऑर्डर मार के एंट्री किया था। फटाफट से मुझे दो पॉइंट का प्रीमियम पे मिला, मैं इस जगह पे एग्जिट हो गया था कोई रिस्क ना लेते हुए। बट ये जो मेरा एंट्री था, ये मेरा एंट्री बहुत सही था। इधर मैंने एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाया था, ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस इस सपोर्ट पे बहुत देर तक टिका रहा, फिर मार्केट ऊपर गया। मतलब इस ट्रेड को मैं अगर होल्ड करता तो आज मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट जो है देखने को मिलता। इधर नीचे जहाँ होल्ड नहीं करना चाहिए था मैंने उधर होल्ड किया, जहाँ होल्ड करना चाहिए था उधर मैं थोड़ा सा प्रॉफिट लेके अपना ब्रोकरेज और थोड़ा सा पचास रुपये का फ़ायदा लेके मैं जो है इस ट्रेड से निकल गया। अब इसके बाद हम चले तीसरे ट्रेड पे। तीसरे ट्रेड पे क्या हुआ कि मार्केट ऊपर से धक्का लेके <laughs> मतलब रेजिस्टेंस लेके नीचे आ रहा था। तो मुझे लगा इस जगह पे एक लाइन आप लोग देख सकते हो, इस जगह पे मैं एक लाइन बना लिया था कि इस जगह से अब हो सकता है मार्केट फिर से थोड़ा सा ऊपर जाए। मुझे लग रहा था कि यहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट थोड़ा सा ऊपर जो है जा सकता है, मतलब या तो रेजिस्टेंस तक जा सकता है। तो इसी वजह से मैंने इस जगह पे एंट्री जो है अपना बना लिया था, क्योंकि मुझे, मैं देखो आज गाइस जितना भी मैंने एंट्री लिया, या तो मेरा मैं सक्सेसफुल होगा एंट्री में, या तो मेरा दो पॉइंट का एसएल जाएगा और वो टोटली मैं गलत हो जाऊंगा। ये चीज़ सोच के ही मैं जो है सारा एंट्री बनाया था। ये पहला वाला एंट्री भी आप लोग देख सकते हो, इसमें भी मैंने दो ही पॉइंट का एसएल दिया प्रीमियम के ऊपर। ये अगर इधर मैं दो पॉइंट ले लेता, इधर हालांकि मुझे तीन पॉइंट मिल रहा था, ले लेता तो इसमें प्रॉफिट में रहता, वो गया छोड़ो, उसमें लॉस हुआ थोड़ा सा, दो पॉइंट का लॉस हुआ। तीसरे ट्रेड में, सॉरी दूसरे ट्रेड में मैंने छोटा सा स्कैल्प मारा, दो पॉइंट का प्रॉफिट हुआ, एक पॉइंट तो मेरा ब्रोकरेज में चल गया, एक पॉइंट का फ़ायदा। ओके, एंड थर्ड में क्या हुआ, थर्ड में मेरा जो है मैं इधर गलत था, मतलब टोटली इधर से इस लाइन को जो है ब्रेक किया, ब्रेक करके मार्केट थोड़ा सा नीचे आया। मैंने जैसा बताया था कि मेरा एसएल एकदम एग्जैक्ट दो पॉइंट का रखा था, आज जितने भी एसएल रखा मैंने दो पॉइंट का रखा, इसमें मेरा जो है लॉस हुआ। मुझे इस ट्रेड में मैंने थोड़ा सा गलती किया, ये वाला ट्रेड मुझे इधर नहीं लेके इधर अगर मैं लेता देन यहाँ पे मुझे एक अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ मिल जाता। ये मैंने थोड़ा सा गलती किया। इन चीज़ों को मैं नेक्स्ट डे से सुधारूंगा और अच्छा करूँगा, एंट्री अपना और परफेक्ट बनाऊँगा ताकि मुझे लॉस ना हो। इससे पहले वाला एंट्रीज ठीक ठाक था, मुझे आ, किसी जगह पे भी एंट्री मेरा ख़राब था ये मुझे नहीं लगा। ये तीसरा वाला ट्रेड पे मैंने एंट्री ख़राब लिया था। आप लोग बाकी कमेंट करके बताना, अगर आप लोगों को लगता है कि मेरा कोई एंट्री गलत था तो आप लोग कमेंट करके बताना, ये चीज़ आप लोग मुझे बता सकते हो, ठीक है। और अब क्या हुआ, अब हम लोगों का लास्ट ट्रेड मतलब फोर्थ ट्रेड पे मेरा दो एस एल हिट हुआ, एक ट्रेड में थोड़ा सा प्रॉफिट मिला। तो ये जो दो एस एल हिट हुआ था, इनका पैसा ये चौथा ट्रेड पे मैंने निकाल लिया और छोटा सा कुछ प्रॉफिट निकाला। कैसे क्या हुआ मैं आप लोगों को बताता हूँ। मैं इस टाइम फाइव फाइव मिनट का जो टाइम फ्रेम है उस टाइम फ्रेम पे मैं जो है चैट को देख रहा था इस वक्त, मतलब जिस वक्त मैंने लास्ट वाला अपना ट्रेड लिया, तो लास्ट वाला ट्रेड पे इधर देखिए ई एम आई से, सॉरी फाइव मिनट वाला, फाइव मिनट वाला नहीं, ए, एक मिनट पे, एक मिनट पे ही हमने एंटर किया था। सॉरी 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 गाइस, थोड़ा सा गलत <laughs> बता दिया। एक मिनट पे ही हमने एंटर किया था, फाइव मिनट वाले पे नहीं। मेरा नेट जो है ना आज थोड़ा सा स्लो चल रहा है, तो जिस कारण से, मतलब अभी थोड़ा सा स्लो है, तो जिस कारण से आप लोगों को थोड़ा सा दिक्कत देखने को मिला। इधर देखिए एक हैमर टाइप का बना था, इधर ऊपर रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस मतलब ये पहले सपोर्ट का काम कर रहा था, सपोर्ट जो है ब्रेक हो गया था। ब्रेक होने के बाद मार्केट थोड़ा, मैं वेट किया कंफर्मेशन का, ये फेक ब्रेकआउट तो नहीं है, एक्चुअली ये फेक ब्रेकआउट नहीं था, प्रेशर सेलिंग प्रेशर बहुत बढ़िया था। ये आप लोग इस कैंडल में देख सकते हो, बहुत बढ़िया सेलिंग प्रेशर था, इसमें भी बहुत बढ़िया सेलिंग प्रेशर देखने को मिल जा रहा है, एकदम बड़ा बड़ा कैंडल बन रहा था। एंड इसके बाद एक पिन बार कैंडल बना, इधर इधर एक पिन बार कैंडल बना, तो मुझे कहीं ना कहीं लगा ये भी दोस्तों सेलर का कैंडल था, तो मुझे कहीं ना कहीं लगा सेलिंग प्रेशर बहुत ज़्यादा है, मार्केट यहाँ से सपोर्ट तक तो आएगा, ये चीज़ मैं कंफर्म था कि यहाँ से सपोर्ट तक तो आएगा। तो इधर मैंने बनाया अपना एंट्री और दो पॉइंट का एसएल जैसा कि मेरा रहता है, मैं दो पॉइंट से ज़्यादा <laughs> कल वाला जो इंसिडेंट मेरे साथ हुआ ना, दो तीन या फिर बड़ा टारगेट रहेगा तो थोड़ा और बड़ा चार पाँच तक, पाँच से ऊपर तो मैं एसएल बिल्कुल नहीं रखने वाला। और इस ट्रेड पे मुझे टोटल आप लोगों को नौ दस पॉइंट प्रीमियम के ऊपर मिल गया, तो जिस कारण से मेरा जो है प्रॉफिट बना आज का। तो आज का मेरा टोटल प्रॉफिट हुआ तो ऑलरेडी आप लोग स्क्रीन मतलब स्क्रीन क्या बोलते हैं थंबनेल पर, सॉरी भूल जाते हैं, थंबनेल पर आप लोग ऑलरेडी देख चुके हो। तो एक बार और मैं दिखा देता हूँ, ये रहा मेरा आज का दिन का पूरा प्रॉफिट। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोगों का आज का ट्रेडिंग जर्नी कैसा गया, ट्रेडिंग डे कैसा गया, आपका कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, क्या हुआ, सब कुछ जो है आप लोग कमेंट कर सकते हो। और एक और चीज़, सबसे मेन चीज़, किसी भी जगह पर आपको लगता है कि मेरा कोई गलती है, मैंने किसी जगह पर गलती किया, किसी जगह पे गलत ट्रेड लिया, कुछ भी मैं गलत कर रहा हूँ, ये चीज़ अगर आप लोगों को लगता है वीडियो पे कहीं पे भी, कहीं पे भी, किसी भी जगह पे एंट्री गलत है, मतलब कुछ भी गलत है, एंट्री गलत है, अमाउंट गलत है, कैपिटल गलत है, जो आपको गलत लगता है, ठीक है, मेरा गलती सुधारने का काम आप लोगों का है, ओके। जो लोग जानते हो, जो लोग जानते हो मेरा वीडियो देख रहे हो, मतलब ट्रेडिंग के ऊपर नॉलेज है, मेरा वीडियो देख रहे हो, नीचे कमेंट बॉक्स आप लोगों के लिए खुला है, प्लीज़ एक कमेंट अपना करके जाइएगा, आपका ज्ञान मेरे साथ भी शेयर करके जाइएगा, ओके। और एक और चीज़, जो लोग Instagram चलाते हो, डिस्क्रिप्शन में अपना Instagram की भी लिंक है, जाके फॉलो कर लेना। आज के लिए बस इतना ही, आगे मिलता हूँ एक फ्रेश न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टार्ट एंड बाय।